जब आप NEET 2025 या JEE Main और एडवांस 2025 का एप्लीकेशन Form भरेंगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आपने class 12 board exam pass कर लिया है या अभी उसमें अपीयर होने वाले हो। आपका class 12 पासिंग ईयर क्या है। ऐसे में अगले साल इम्प्रूवमेंट, compartment या Failure category में बोर्ड एग्जाम देने वाले प्राइवेट कैंडिडेट क्या भरेंगे, चलिए जान लेते हैं। आप सभी को पता होगा कि जब आप as class 12 appearing student NEET या जेईई के लिए अप्लाई करते हो, आपसे 12th का मार्क्स नहीं पूछा जाता, जबकि जो class 12 पास कर चुके हैं उन्हें अपने बोर्ड एग्जाम का मार्क्स इंटर करना होता है। अगर आप 2025 में as a private candidate under failure और compartment category board exam देने वाले हैं तो आपको NEET या JEE Main का application form as class 12 appearing student भरना होगा। वर्ष 2025 में अगर आप पास हो जाते हो तो आपका class 12 पासिंग ईयर 2025 हो जाएगा। जो स्टूडेंट्स अगले साल इम्प्रूवमेंट एग्जाम देने वाले हैं वे NEET, JEE Main और एडवांस के एप्लीकेशन Form को as class 12 Passed candidate भरेंगे। जाहिर सी बात है कि ऐसे में आपको अपने 12th के मार्क्स और परसेंटेज इंटर करना होगा। अगर आपके 12th में 75% नहीं है फिर भी आपको चिंता नहीं करनी है। आप JEE Main के एप्लीकेशन Form में 2024 वाले मार्क्स ही इंटर करेंगे। वर्ष 2025 में अगर आप class 12th में 75% लाने में सफल हो जाते हो तो आप उस नए मार्कशीट को काउंसलिंग के समय यूज कर सकते हो। It should be noted here कि जो 2025 में इम्प्रूवमेंट एग्जाम देने वाले हैं उनका class 12 पासिंग ईयर 2024 ही रहेगा। इम्प्रूवमेंट एग्जाम देने से आपका पासिंग ईयर चेंज नहीं होता। कई लोग जो इम्प्रूवमेंट एग्जाम के लिए अप्लाई करते हैं NEET या JEE Main के एप्लीकेशन Form में class 12 या क्वालिफाइंग एग्जाम के स्टेटस में Appearing भर देते हैं, सो that उनको class 12 का मार्क्स इंटर ना करना पड़े। लेकिन ये ऑप्शन सही नहीं है। आपको as class 12 Passed candidate ही NEET या JEE Main के एग्जाम में अपीयर होना होगा। कई प्राइवेट कैंडिडेट्स ये भी जानना चाहते हैं कि क्या हम अगर प्राइवेट कैंडिडेट का एग्जाम दे रहे हैं 2025 में तो NEET या JEE Main का एप्लीकेशन Form भर सकते हैं या नहीं। मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आप as a private candidate board exam देने वाले हो फिर भी NEET या JEE Main के लिए अप्लाई कर सकते हो और इन एग्जाम्स में अपीयर हो सकते हो। CBSE Private Candidate को लेकर अगर अब भी आपके मन में कोई सवाल हो तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।